हो कुछ ऐसा कर कमाल कि तेरा हो जाऊँ, ओ कुछ ऐसा कर कमाल कि तेरा हो जाऊँ, मैं किसी और का हूँ फिलहाल, मैं किसी और का हूँ फिलहाल कि तेरा हो जाऊँ, मैं किसी और का हूँ फिलहाल कि तेरा हो जाऊँ, ओ कुछ ऐसा कर कमाल। Hello friends, this is Vijay Raj Pushp and welcome to Learner Eyes by VRP. इतिहास के क्लास में आपका एक बार फिर से मैं तहे दिल से स्वागत करता हूं। तो आइए, अभी तक आपने जो देखा, जाना और सुना, आपने देखा कि आज से 5000 वर्ष पहले हमारे देश में ही नहीं बल्कि पूरे विश्व में चार सभ्यताओं का उदय हुआ था, जिसमें मेसोपोटामिया की सभ्यता, मिस्र की सभ्यता, चीन की सभ्यता और भारत में हड़प्पा की सभ्यता प्रमुख थी। भारत में सबसे प्राचीन सभ्यता है हड़प्पा सभ्यता थी, जो कि हमारे ही देश में नहीं बल्कि तीन देशों में फैला हुआ था, जिसमें अफगानिस्तान, पाकिस्तान और भारत, ये तीन देशों में हड़प्पा सभ्यता फैली हुई थी। जब इन जगहों पर खुदाई की गई तो यहां से अफगानिस्तान से दो स्थल, पाकिस्तान से नौ चार सौ पचहत्तर स्थल और भारत से 925 स्थल, यानी लगभग 1400 से ऊपर स्थलों की प्राप्त हुई, प्राप्ति हुई। अब यह जो सभ्यताएं थी, आपको पता है कि सबसे पहले खुदाई के दौरान हड़प्पा नामक स्थल की खोज हुई थी, इसीलिए इसे हड़प्पा सभ्यता के नाम से जानते हैं। लेकिन जब सिंधु नदी के आसपास खुदाई की गई तो सबसे यहां पे ज्यादा तो नहीं लेकिन अधिकांश जो स्थल इसी के आसपास प्राप्त हुई, इसलिए इसको सिंधु घाटी सभ्यता भी कहा गया। फिर से सुनिएगा, चूंकि सिंधु घाटी सभ्यता में सर्वप्रथम सबसे पहले हड़प्पा नामक स्थल की खोज हुई थी, इसलिए सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता के नाम से जानते हैं। लेकिन चूँकि सिंधु घाटी के सभ्य जो सिंधु नदी था उसके आसपास में बहुत सारे स्थल प्राप्त हुए, इसलिए इसको सिंधु घाटी सभ्यता भी कहा गया। लेकिन जब बाद में देखा गया तो बड़ी आश्चर्य की बात निकली कि इधर ये आपका सिंध प्रांत जो कि सिंधु नदी और इसके आसपास गंगा नदी और इन दोनों के यहाँ से एक आश्चर्यजनक नदी की प्राप्ति हुई, सरस्वती नदी। और इस सरस्वती नदी के आसपास भी इसी प्रकार की सभ्यता है जो सबसे अधिक स्थल इसी के आसपास मिला। और यह क्षेत्र सरस्वती, वैसे तो आप जानते हैं कि सबसे पवित्र हमारे देश की नदी मानी जाती है, जिसे हम लोग पूजा भी करते हैं, बड़े आदर सम्मान के साथ इनको रखा भी जाता है। वैसे माना जाता है कि यह नदी अब विलुप्त हो गई है, नामो निशान मिट गए हैं, लेकिन श्रद्धा की कोई कमी हमारे दिल में अभी भी नहीं हुई है। और वैसे अनुमान लगाया जाता है कि हरियाणा के आसपास यह अभी भी है। तो चूँकि सिंधु के आसपास भी इसी प्रकार के स्थल की खुदाई हुई सरस्वती की नदी के आसपास, इसलिए इसको सरस्वती नदी घाटी सभ्यता भी कहा गया। तो अगर आपसे पूछे कि हड़प्पा सभ्यता सिंधु घाटी सभ्यता को क्यों कहा जाता है, तो बताइएगा क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यता में सबसे पहले हड़प्पा नामक स्थल की खोज हुई, इसीलिए सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। अब क्वेश्चन है कि हड़प्पा सभ्यता को सिंधु घाटी सभ्यता क्यों कहा जाता है? तो हड़प्पा की खुदाई के दौरान देखा गया कि सिंधु नदी के आसपास भी बहुत सारे स्थल प्राप्त हुए, इसीलिए यानी इसका विस्तार सिंधु नदी के आसपास भी था, इसलिए इसे सिंधु नदी घाटी सभ्यता भी कहा गया। उसके बाद सरस्वती नदी घाटी सभ्यता, चूँकि सिंधु नदी घाटी और गंगा नदी के आसपास सरस्वती नदी का भी अस्तित्व मिला, जिसमें बहुत सारे स्थलों की प्राप्त हुई, तो इसलिए इसे सरस्वती नदी घाटी सभ्यता भी कहा जाता है। तो ध्यान रखेंगे इन सब चीजों को। और अब मैं आपको बताता हूँ इसकी चौहद्दी के बारे में। एक और बात ध्यान दीजिएगा आगे बढ़ने से पहले कि भारत में अगर पुरातत्व की जनक की अगर बात करें या भारतीय पुरातात्विक जनक की, तो उनका नाम है अलेक्जेंडर कनिंघम, जिन्होंने भारत में 1861 ईस्वी में भारतीय पुरातात्विक विभाग की स्थापना किए थे। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारतीय पुरातात्विक विभाग के जनक अलेक्जेंडर कनिंघम या ए कनिंघम को कहा जाता है। और भारतीय पुरातात्विक विभाग की स्थापना भारत में 1861 में अलेक्जेंडर कनिंघम के द्वारा किया गया था। अब इन सब बातों के बाद हम उस सिंधु घाटी सभ्यता की चौहद्दी या सीमा की बात करें तो यह उत्तर में कश्मीर यानी मांडा या मांदा जिसको बोलते हैं, दक्षिण में महाराष्ट्र या दाइमाबाद तक फैला हुआ था, पूर्व में आलमगीरपुर जो कि उत्तर प्रदेश में पड़ता है, और पश्चिम में बलूचिस्तान जिसके सुतकांगेडोर तक फैला हुआ था। अब यहां से ध्यान दीजिए, अगर हम इस तरीके से मिला दे उत्तर से दक्षिण और इस तरीके से, तो इसकी जो आकार है, इसकी जो आकृति है, वह कैसी है? त्रिभुजाकार। सिंधु घाटी सभ्यता की आकृति त्रिभुजाकार है, जबकि भारत की आकृति चतुर्भुजाकार है। ऐसा नहीं है कि इधर नहीं फैला हुआ था, इधर भी फैला हुआ था, लेकिन यह बहुत कम क्षेत्रों में फैला हुआ था इस साइड में, इसलिए त्रिभुजाकार ही इसका आकृति दी जाती है, क्योंकि यह बहुत कम क्षेत्रों में था, ज्यादा क्षेत्रों में फैला हुआ नहीं था। तो याद रखिएगा, अगर पूछे सिंधु घाटी सभ्यता की आकृति अगर आपसे पूछता है तो आप आंसर दे देंगे त्रिभुजाकार। अब लड़ मत जाइए कि इधर क्या हो गया, तो आप कहिएगा कि इधर बहुत कम ही क्षेत्रों में फैला हुआ है, इसलिए मुख्यतः इसकी आकृति त्रिभुजाकार है। अब हम इसके विस्तार की तो बात कर लिए। अब एक और चीज देखिएगा, जैसा कि आप मैप से जानते होंगे, ये होता है उत्तर, ऊपर जो होता है उत्तर और नीचे दक्षिण होता है। मैप ऐसे ही आप लोग देखिएगा। तो उत्तर से दक्षिण की जब लंबाई मापी गई, ठीक है, तो इसकी लंबाई थी 1400 किलोमीटर। उत्तर से दक्षिण की लंबाई कितनी थी? 1400 किलोमीटर। लेकिन ये दाहिना साइड ये होता है पूर्व और बायां साइड पश्चिम होता है। जब पूर्व से पश्चिम की चौड़ाई मापी गई तो यह था 1600 किलोमीटर। तो याद रखिएगा, हड़प्पा सभ्यता की लंबाई 1400 किलोमीटर, चौड़ाई 1600 किलोमीटर तक यह फैला हुआ था।
तो ध्यान रखिएगा, हड़प्पा सभ्यता उत्तर से दक्षिण 1400 किलोमीटर, पूर्व से पश्चिम 1600 किलोमीटर। हड़प्पा सभ्यता की लंबाई 1400 किलोमीटर, चौड़ाई 1600 किलोमीटर था। लेकिन चूँकि भारत जो था वो तो एक प्रायद्वीप जैसा बना हुआ है, नीचे देखिए इस तरीके से है और इधर तो सब तरफ़ पानी है, और जब तीन तरफ़ से पानी हो, जब भारत का मैप देखेगा तो तीन तरफ़ से पानी है और ऊपर स्थल हिमालय पर्वत, तो वैसा स्थल जो तीन तरफ़ से पानी से घिरा हो और एक तरफ़ स्थल से, उसे हम प्रायद्वीप का नाम देते। तो ये प्रायद्वीपीय भारत जो था, अब ये जो पार्ट होगा उत्तर वाला, ये सॉरी दक्षिण वाला, ये तो यहाँ पे इधर जानते हो कौन सा अरब सागर है, और इधर बंगाल की खाड़ी है, और नीचे हिंद महासागर है, यही ना आपका। तो ये अरब सागर के तट से तो ये मिला होगा, सटा होगा। तो यहाँ पानी से जो ये सटा भाग था, तटीय भाग, इसकी लंबाई थी 1300 किलोमीटर। तटीय यानी प्रायद्वीपीय भाग की लंबाई कितना था भारत के? प्रायद्वीपीय भाग के तटीय भाग की लंबाई 1300 किलोमीटर, जो कि पानी से लगा हुआ था। तो ये एक सामान्य जानकारी था। और एक और बेहतरीन बात, यह पूरा जो हड़प्पा सभ्यता था, ये पूरा का पूरा, इसका क्षेत्रफल जो था बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ था। याद रखिएगा, बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर में इसका विस्तार था, जो कि लगभग हम कह सकते हैं तेरह लाख वर्ग किलोमीटर, तेरह लाख वर्ग किलोमीटर तक फैला हुआ था। अब यहाँ से एक क्वेश्चन पूछेगा कि हड़प्पा सभ्यता का विस्तार का वर्णन करें, तो आप बताएँगे कि हड़प्पा सभ्यता भारत की सबसे प्राचीन सभ्यता, दुनिया के चार सभ्य, विश्व की चार मुख्य सभ्यताओं में से एक, जो कि कश्मीर उत्तर में कश्मीर के मांदा या मांडा से दक्षिण में महाराष्ट्र के दाइमाबाद एवं पूर्व आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश के और बलूचिस्तान के सुतकांगडोर तक फैला हुआ था, जिसकी उत्तर से दक्षिण, नहीं इसको थोड़ा सा गौर कीजिएगा तो जिसकी उत्तर से दक्षिण लंबाई 1400 किलोमीटर एवं पूर्व से पश्चिम चौड़ाई 1600 किलोमीटर था और इसके प्रायद्वीपीय भाग के तटीय भाग की लंबाई 1300 किलोमीटर था और यह जो फैला हुआ था उसका कुल क्षेत्रफल बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर, जो लगभग तेरह लाख वर्ग किलोमीटर तक फैला हुआ था। तो आपका एक क्वेश्चन यहाँ से तैयार हो गया कि हड़प्पा सभ्यता का विस्तार का वर्णन करें। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको यह अच्छा ही लगा होगा और आपको समझ में भी आया होगा हड़प्पा सभ्यता। तो आगे वाले वीडियो में एक और बेहतरीन जानकारी लेकर आता हूँ, लेकिन उसको जानने से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कीजिए, लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और आप इसे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और अपना नोटबुक बना सकते हैं। Thanks for watching, keep watching. जय हिंद, जय भारत।